हेलो एवरीवन, आज है 22 मार्च और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Paytm के बारे में। देखिए, साढ़े पाँच सौ रुपये से भी नीचे ये शेयर टूट चुका है और मैक्वायरी की एक बहुत बड़ी कमेंट्री आई थी कि भैया जो टारगेट प्राइस है वो 450 का उन्होंने दिया है। वीडियो में हम उसके बारे में बातचीत करेंगे और ये भी डिस्कस करेंगे कि आखिर Paytm का ऐसा हाल हुआ क्यों, वजह क्या है उसके पीछे की। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Paytm पाँच सौ पैंतालीस रुपये का शेयर है, आज भी साढ़े तीन प्रतिशत की गिरावट हमें यहाँ पर देखने को मिली है। लगातार इसके शेयर्स में प्रेशर बन रहा है, लगातार हमें यहाँ पर गिरावट ही गिरावट देखने को मिल रही है। थोड़ी सी भी अगर तेजी आती है वापस से ये शेयर नीचे की तरफ टूटना शुरू हो जाता है। एक महीने में बत्तीस से तैंतीस प्रतिशत तक टूट चुका है। आठ सौ बाईस रुपये से टूटा था ये, लेकिन एक झटके में फ्री फॉल आना शुरू हो गया यहाँ पर, क्योंकि कई सारे सवाल उठ रहे हैं इस कंपनी के ऊपर। और हाल फिलहाल में जो Paytm पेमेंट बैंक की सर्विसेज को जो मना कर दिया गया है आरबीआई के द्वारा, मतलब नए कस्टमर लेने से मना किया गया है और जो एग्जिस्टिंग कस्टमर्स हैं वो तो यूज़ कर पाएंगे, उसने कहीं ना कहीं इस कंपनी को नुकसान अभी रिसेंट में पहुंचाया है। लेकिन जब से आईपीओ आया है, अब देखो डाउन ट्रेड में ही है, कभी भी ऐसा नहीं लगा कि अच्छा यहां से ये तेजी दिखा सकता है, हर बार ये नीचे की तरफ टूटता ही टूटता जा रहा है। तो देखो सबसे बड़ा जो मेजर रीजन है इस गिरावट का वो ये नहीं है कि कंपनी प्रॉफिट नहीं कमा पा रही है, कंपनी कुछ अच्छा नहीं कर रही। डेफिनेटली Paytm के बहुत ज़्यादा कस्टमर्स हैं और काफ़ी लोग इसकी सर्विसेज को यूज़ कर भी रहे हैं और इनका बिजनेस भले ही डाइवर्सिफाई हो, काफ़ी लोग कहते हैं कि अच्छा एक जगह किसी एक बिजनेस में इनकी स्पेशलिटी नहीं है, कई सारे बिजनेस कर रहे हैं जिसकी वजह से इनको नुकसान हो रहा है, वो सब रीज़न है, ठीक है, मैं मानता हूँ उसको। लेकिन उससे बड़ा जो सबसे बड़ा रीज़न है वो है इस कंपनी का वैल्यूएशन। कंपनी के आईपीओ को इतने हाई वैल्यूएशन पर लिस्ट किया गया जो किसी की जो किसी के दिमाग में या फिर किसी को भी हजम नहीं हो रहा था, ठीक है। तब भी लोग मजाक उड़ा रहे थे जब इतना बड़ा वैल्यूएशन पे इन्होंने लिस्ट किया। और इतना ही नहीं, कंपनी के मालिक ने लिस्ट करने के बाद ये भी अनाउंस किया था, ये भी बताया था कि वो तो सस्ते कीमत पर इसको लिस्ट कर रहे हैं, इनका प्लान तो इससे भी महंगा लिस्ट करने का था, वो तो रिटेल इन्वेस्टर्स को थोड़ा सा डिस्काउंट मिले इसलिए हम इस प्राइस पर लिस्ट कर रहे हैं। तो उनका ये आर्ग्यूमेंट था, तब भी मजाक बना था, ठीक है। तो देखो अभी जो चीज़ पैदा हुई है स्टार्टअप्स इकोसिस्टम में कि स्टार्टअप्स अगर आप देखोगे तो वो पैसा नहीं बना रहे हैं, ठीक है, वो प्रॉफिट नहीं कर रहे हैं, वो वैल्यूएशन का गेम खेल रहे हैं, ठीक है, कि One billion, two billion, three billion के कई स्टार्टअप्स आपको देखने को मिल जाएंगे कि भैया इतने सारे यूनिकॉर्न्स इंडिया में पिछले दो साल में बन गए, ठीक है। दो, पिछले दो साल का अगर आप देखोगे तो बहुत सारे यूनिकॉर्न्स बने हैं इंडिया में, ठीक है। लेकिन, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि उनमें से बहुत सारी कंपनियां ऐसी आपको देखने को मिलेगी जो प्रॉफिट ही नहीं कमा पा रही है, ठीक है, और उनका जो वैल्यूएशन है वो काफ़ी हाई जा चुका है। तो अभी जो इंडियन स्टार्टअप इकोसिस्टम है, मैं मानता हूं कि देखो स्टार्टअप्स अच्छे हैं, होने चाहिए और स्टार्टअप्स को बढ़ावा मिलना चाहिए, लेकिन जो वैल्यूएशन यहाँ पर गेम चल रहा है, हाई वैल्यूएशन का जो गेम चल रहा है, वो कहीं ना कहीं इनके लिए उतना अच्छा नहीं प्ले कर रहा है और ये उनके लिए भी उतना सही नहीं है हाल फिलहाल में। और यही वजह है कि Paytm की इस हालत को देखते हुए, पॉलिसी बाजार की हालत को देखते हुए कई सारे स्टार्टअप्स थे जिनके आईपीओ आने वाले थे, ठीक है, उन्होंने अपने आईपीओ को होल्ड पे डाल दिया है। वो अपना आईपीओ लॉन्च नहीं कर रहे हैं क्योंकि उनको भैया जो प्राइवेट मतलब जो प्राइवेट इकोसिस्टम से ही वो अपनी वैल्यूएशन को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा रहे हैं। अभी आप खुद सोचो कि भारत पे का अगर आईपीओ आएगा, ठीक है, या फिर किसी और यूनिकॉर्न का आईपीओ आएगा, उनकी जो वैल्यूएशन है ना और शेयर प्राइस में कभी भी तालमेल नहीं बैठने वाला है। तो वो एक सबसे बड़ा यहाँ पर क्वेश्चन है कि स्टार्टअप्स जितने भी है वो अगर अपना आईपीओ लॉन्च करेंगे, ऑलरेडी काफ़ी हाई वैल्यूएशन के ऊपर वो सारे के सारे स्टार्टअप्स है, तो उनका प्राइस जो है वो कभी भी share market को जस्टिफाई करेगा कि नहीं, वो सबसे बड़ा सवाल है यहाँ पर। Paytm को लेकर अगर हम देखें तो Paytm में एक बड़ी खबर देखो, 75% तक टूट चुका है अभी के हाल में Paytm का जो शेयर है, फ्रेश लो बना चुका है ये। और इसकी जो लिस्टिंग हुई थी, मतलब जो आईपीओ प्राइस था वो दो हज़ार एक सौ पचास रुपये था इसका, दो हज़ार एक सौ पचास, आज साढ़े पाँच सौ का हो चुका है ये। और इवन अगर हम देखें तो काफ़ी लोगों का यहाँ पर भारी नुकसान भी हुआ है। दूसरी ओर Reserve Bank of India RBI has, उसने Paytm पेमेंट बैंक को नए कस्टमर ऑनबोर्ड करने से इमीडिएट इफेक्ट से मना कर दिया है। कुछ एलिगेशंस लगे हैं इनके ऊपर कि भैया यहाँ पे जो केवाईसी अपडेट है ठीक से नहीं हो पा रहा है, ये नहीं हो पा रहा है। इससे पहले भी लगे थे 2016-17 में इनके ऊपर लगे थे, लेकिन छः महीने में चीज़ें सॉर्ट आउट हो चुकी थी। इस बार देखते हैं कि चीज़ें सॉर्ट आउट होती है कि नहीं। दूसरी ओर अगर हम बात करें तो मैक्वायरी काफ़ी बड़ा ब्रोकरेज फर्म है, उनका टारगेट Paytm को लेकर सात सौ रुपये का था पहले, अब उन्होंने वो कट डाउन करके चार सौ पचास रुपये का कर दिया है। तो ये भी एक बड़ी चिंता की विषय है। और अगेन मैं कहूँगा देखो बैंकिंग लाइसेंस जो है इनका, ठीक है, ये जो आरबीआई का जो ऑनबोर्डिंग है, जो Paytm पेमेंट बैंक है, अगर ये इनका इसी तरीके से चलता रहेगा, मतलब आरबीआई अलाउ नहीं करेगा, तो बहुत बड़ा नुकसान इनको होगा, क्योंकि एक यही एक बहुत बड़ा लीवर है जो इनके लिए प्रॉफिट कर रहा था Paytm पेमेंट बैंक। अगर ये नहीं कस्टमर्स को ऑनबोर्ड नहीं कर पाएंगे तो इनकी जो स्पीड है वो कहीं ना कहीं रुक जाएगी और बाकी जो इनके सेगमेंट है वो उतना प्रॉफिट नहीं कर पा रहे। Paytm पेमेंट बैंक प्रॉफिट कर रहा था इनका, तो ये एक सबसे बड़ा मेजर कंसर्न इनके लिए ज़रूर हो सकता है फ्यूचर में। लेकिन एक चीज़ ये भी है कि अगर अलाउ कर दिया आरबीआई ने दोबारा से तो डेफिनेटली कंपनी के लिए अच्छी बात भी होगी ये, तो उससे भी कोई, कोई दो राय नहीं है। 52% लोग यहाँ पर according to money control user बेचने की बात कर रहे हैं, बाकी लोग खरीदने की सलाह यहाँ पर देते हुए नजर भी आ रहे हैं। Paytm को लेकर देखें तो देखो अकॉर्डिंग टू टिकर टैप खरीदारी का मौका है क्योंकि शायद ओवरबोर्ड जोन में नहीं है। पी रेशियो 21 का हो चुका है, इतनी बड़ी गिरावट के बावजूद भी अभी भी अपने सेक्टर पी से थोड़ा सा महंगा है ये, सेक्टर पी 18 का इसका। 50% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो यहाँ पर 50%। होल्डिंग्स की अगर हम बात करें तो ज़्यादातर होल्डिंग आपको देखने को मिलेगी वो जनरली देखने को मिलेगी अदर पार्टीज़ में। रीज़न ये है कि कई सारे बड़े इन्वेस्टर जो इनिशियल इन्वेस्टर्स थे वो आपको देखने को मिलेंगे, कंपनी के ओनर से लेकर काफ़ी लोग यहाँ पर उसी सेगमेंट में देखने को मिलते हैं आपको। एफ के पास 9.36% की होल्डिंग, रिटेल वालों के पास अभी भी 3.5% के आसपास की होल्डिंग है। देखते हैं कि मार्च क्वार्टर के जब डेटा आएंगे शेयर होल्डिंग के तब कौन से बड़े झटके यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो Paytm की जो राह है वो अभी उतनी अच्छी नहीं है अभी के लिए मुझे लगता है, लेकिन कंपनी बर्बाद होने वाली भी नहीं है। कंपनी ने एक गलती करी, वो ये थी कि बहुत ही हाई वैल्यूएशन के ऊपर इनकी लिस्टिंग करवाई और एक्चुअली इस गलती का जो सबसे ज़्यादा नुकसान किसी को भुगतना पड़ा वो है रिटेल इन्वेस्टर्स। कंपनी में तो कुछ अर्ली इन्वेस्टर्स थे, वो तो भैया आईपीओ में बेच के निकल गए। इवन वॉरेन बफेट की भी यहाँ पर बाइंग थी, उन्होंने बेच दिया भैया, कैश इन कर लिया था इन्होंने, ठीक है। तो आप खुद सोचिए यहाँ पर कि Paytm देखो कंपनी ख़राब नहीं है, कंपनी का बिजनेस भी ख़राब नहीं है। कंपनी में जो चीज़ ख़राब थी वो ये थी कि भैया इन्होंने जो वैल्यूएशन मांगा था वो बहुत महंगा था और पता नहीं सेबी ने इस चीज़ पर ध्यान क्यों नहीं दिया कि भैया किसी भी प्राइस पे तो लिस्टिंग नहीं हो सकती ना। तो ये अभी हालांकि सेबी अभी स्टार्टअप्स जो भी लिस्ट हो रहे हैं उनके ऊपर पैनी नज़र रख रहा है और अभी कुछ गाइडलाइंस भी निकाली है और यही वजह है कि अभी जो जितने अभी कुछ स्टार्टअप्स जो अपना आईपीओ निकालने वाले थे उन्होंने अपने प्लान्स को होल्ड पे डाल दिया है। अभी आईपीओ लोग नहीं निकाल रहे हैं क्योंकि लिस्टिंग का गेम, मतलब अभी अगर हम देखें तो भैया वैल्यूएशन का गेम चल रहा है स्टार्टअप्स में कि भैया बड़े बड़े किसी आदमी से या फिर किसी इन्वेस्टर से बड़ा पैसा रेज कर लेते हैं किसी के वैल्यूएशन के ऊपर और वो उनका वैल्यूएशन बन जाता है वहाँ पर। तो वो पूरा वैल्यूएशन का गेम चल जाता है, गेम है, लेकिन जब चीज़ें Stock Market में आती है तो पूरा गेम यहाँ पर पलट जाता है।
तो ये देखना इंटरेस्टिंग होगा क्योंकि स्टार्टअप्स अगर प्रॉफिट नहीं कर पाएंगे और इनका देखो जनरली बहुत सारे जो स्टार्टअप्स हैं वो अपने फंडिंग पर डिपेंडेंट है। अगर कि अगर कुछ स्टार्टअप्स को दो तीन साल की फंडिंग नहीं मिलेगी ना, उनका सर्वाइव करना मुश्किल हो जाएगा। तो ये दिक्कतें हैं अभी भी स्टार्टअप्स में दिक्कत है, क्योंकि वो अभी भी अपने सेल्फ रन अभी भी नहीं बन पाए हैं। तो स्टार्टअप्स इकोसिस्टम में अभी ये दिक्कत ज़रूर है। देखते हैं कि आने वाले समय में क्या होगा। अभी के लिए मैं कहूँगा Paytm कंपनी ख़राब नहीं है, लेकिन बहुत ही हाई वैल्यूएशन के ऊपर जो लिस्टिंग हुई है वो बहुत ही ख़राब है और जो नुकसान हुआ है वो हम ही को हुआ है यहाँ पर। तो जल्दबाजी मत करिए यहाँ पर, और नीचे के लेवल पर मेरे हिसाब से Paytm में ख़रीदारी के मौके अभी नहीं है, अभी थोड़ा और करेक्शन आना बाकी है और चीज़ें तब ठीक से पता चलेगी जब आरबीआई अपना फैसला सुनाएगा, क्योंकि Paytm पेमेंट बैंक इनका सबसे बड़ा मेजर कंट्रीब्यूटर है रेवेन्यू को लेकर, प्रॉफिट्स को लेकर। तो अगर वो इसी तरीके से होल्ड पर रहता है आरबीआई की तरफ से, या अगर कुछ और चीज़ें पाई गई रिजेक्ट होता है, तब तो भैया हालत ख़राब हो जाएगी इनकी। लेकिन अगर आरबीआई अलाउ करता है और जो रिस्ट्रिक्शन है इनके ऊपर जो हटा देता है, तो दोबारा से ये तेज़ी भी दिखाना शुरू करेगा। तो अभी कुछ भी कहना मुश्किल है, सारी की सारी जो चीज़ें हैं वो आरबीआई के अंडर में है, आरबीआई के बोल में, अब मतलब अब आरबीआई के हाथों में है सब कुछ कि क्या होगा इस कंपनी का। तो कोई एक्सपर्ट एडवाइस काम नहीं करेगी, सब कुछ आरबीआई के ऊपर डिपेंड है अभी शॉर्ट टर्म के लिए। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक कर, शेयर कर, चैनल अगर आप पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Paytm के बारे में आप क्या सोचते हैं, जो आईपीओ आया, जो वैल्यूएशन इनकी तरफ से आया, उसके बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.